Hello friends, welcome back. आज के क्लास में हम डिस्कस करेंगे multiplication of 11 and 111 with any number. Multiplication of 11 and 111। कोई भी नंबर, सिंगल डिजिट हो, डबल डिजिट हो या उससे बड़ा डिजिट हो, 5 डिजिट सम, 6 डिजिट हो, हम 11 और 111 को आसानी से कैसे मल्टीप्लाई कर सकते हैं। एग्जैक्टली अगर देखा जाए तो it is a multiplication without multiplying. बिना मल्टीप्लाई किए हुए हम एक नंबर का 11 और 111 के साथ MULTIPLICATION कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं। और एक सिंगल डिजिट नंबर हम अज्यूम करते हैं 5, 5 इंटू 11, 5 को हम यहाँ लिख दिए। 11, ये जितने वन है, ये 2 वन्स है, ये 3 वन्स है, जितने वन होंगे हम एक कम डॉट उसके राइट साइड में और लेफ्ट साइड में लगा देंगे। जैसे कि 2 वन्स थे, हम 1 डॉट लेफ्ट साइड में, वन, 1 डॉट लेफ्ट साइड में, 1 डॉट राइट साइड में लगा लिए। इसके बाद we assume this dot as 0, 5 plus 0 5, again 5 plus 0 5, answer is 55। एक डबल डिजिट नंबर हम अज्यूम करते हैं, अ, कोई सा भी नंबर हम ले सकते हैं, जैसे कि 37, 37 into 11। Now we will mention 37 here, 1 dot in right side, 1 in left side. Now that is equals to, हम राइट साइड से कैलकुलेशन करके चलेंगे लेफ्ट की तरफ। We assume it as 0, 0 plus 7, 7, 7 plus 3, 10, 0, 1 carried, 3 plus 0, 3, 1 carried था, that is 407. Similarly, 534 एक नंबर हम अज्यूम किए, 3 डिजिट नंबर कोई सा भी हम अज्यूम कर सकते हैं, सबके लिए सेम ही रहेगा। Into 11. Now we will write 5 3 4. We will place two dots, one in right side, another one in left side. Same procedure. Assume it 0, 0 plus 4, 4, 4 plus 3, 7, 3 plus 5, 8, 5 plus 0, 5. Answer is 5874. Similarly और एक डिजिट देखते हैं, 4 डिजिट नंबर, कोई सा भी नंबर हम ले सकते हैं, और जैसे कि 6972 into 11 equals to 6972. We will place one dot in right side, another in left side. Now simply add करते जाएंगे। Assume it as 0, 0 plus 2, 2, 2 plus 7, 9, 7 plus 9, 16, 6, 1 carried, 9 plus 6, 15, 1, 16, 6, again 1 carried, 6 plus 0, 6 और 1, 7. Answer is 7 6 6 9 2. हम देख लिए multiplication of 11 with any number, single digit number, double digit number, triple digit number, ये 4 डिजिट नंबर्स आ गए हैं। सिमिलरली अगर हम चाहें और 5 डिजिट नंबर का भी देख सकते हैं, और एक एग्जांपल ले लेते हैं 5 डिजिट नंबर का। 5 3 2 9 7, कोई भी 5 डिजिट नंबर अज्यूम कर लीजिए, into 11. Same method, 5 3 2 9 7, left में एक डॉट, राइट में एक dot. Now just add it. Dot को हम अज्यूम करते हैं 0, 0 plus 7, 7, 7 plus 9, 16, 6, 1 carried, 9 to 11, 11 और 1 जो कैरी हुआ था 12, 2, 1 carried, 2 plus 3, 5, 1 6, 5 3, 5 plus 3 8, again 5 plus 0 that is 5, 5 8 6 2 6 7. This is all about multiplication of 11 with any number. ये सिंगल डिजिट नंबर हो, डबल डिजिट नंबर हो, ट्रिपल डिजिट नंबर हो, फोर डिजिट नंबर हो, या उससे कितना बड़ा भी नंबर हो, सेम प्रोसीजर में हम कोई भी नंबर का MULTIPLICATION with 11 find out कर सकते हैं। Next come to 111, MULTIPLICATION with 111. Similarly पहले एक सिंगल डिजिट नंबर हम अज्यूम करते हैं 7, 7 into 111 that is equals to, यहाँ पे 7 हम लिख दिए। ये 1 1 1 3 वंस थे, जैसे कि वहाँ पे 2 वंस थे तो हम एक डॉट कम लगाते थे दोनों साइड में। जैसे कि यहाँ पे थ्री डॉट थ्री वन है तो हम एक डॉट कम लगाएंगे, जैसे कि इस साइड में हम लगाएंगे 2 डॉट्स, लेफ्ट में भी लगाएंगे 2 dots. Now what to do, जैसे 2 वंस थे तो हम 2 डिजिट को एडिशन करते थे, अब जैसे कि 3 वंस हो गए तो हम अभी 3 डिजिट को एडिशन करेंगे। And we will assume this dot as 0, 0 0 7, 0 plus 0 plus 7 that is equals to 7. Now it is over. Again come to this 0, 0 plus 7 plus 0 that is 7. This 0 is over. 7 0 0, this is 7, और आगे तो है ही नहीं। Now answer is 777. कोई भी 2 डिजिट नंबर ले लीजिए, 29 into 111 that is equals to 29 को हम यहाँ पे मेंशन कर दिए। We will put 2 zeros, क्योंकि 3 वंस थे तो एक जीरो हम कम पुट करेंगे, 2 zeros. Now we will add from this end 0 0 plus 9 that is 9, again 0 plus 9 plus 2 that is 11, 1 carried, 9 to 11 plus 0, 11 plus 1 carry हुआ था that is 2.
12 से 2 मेंशन किए, 1 carried, 2 plus 0 plus 0 2 और 1 3, आंसर इज 3219। सिमिलरली एक 3 डिजिट नंबर लेते हैं, 427 into 111, that is equals to 427, 3 1 से, तो we will put 2 zeros, that is equals to 0 plus 0 plus 7, answer is 7. 0 7 2, answer is 9. 7 2 4 9, 7 to 9, 9 plus 4 13, 3, again 1 carried, 2 plus 4 plus 0 6 और 1 7. Now 4 0 and 0, that is 4. Answer is 47397. Let's assume a 4 digit number. Any number we can assume. Let's take it 9 3 4 1 multiplied with 1 1 1, that is equals to, now we will write down 9 3 4 1, 2 dots at right and 2 at left. Now we will do simple addition, 0 plus 0 plus 1, that is equals to 1. 0 plus 1 plus 4, that is 5. It, 2 zeros over. Again 1 plus 4 plus 3, that is 8. Again 4 plus 3 plus 9, that is 16. 6 1 carried, 3 plus 9 plus 0 12 और 1, that is 13. 3 1 carried.
Again 9 plus 0 plus 0, that is 9 plus 1, this is 10. Answer is 1036851. Similarly, we can do also 5 digit numbers, 6 digit numbers and so on. Okay दोस्तों, thank you for watching the video. अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। अगले क्लास में हम और एक इंटरेस्टिंग चैप्टर के साथ आएंगे। Thank you.